Hello friends, welcome back to my channel. आज एक और वीडियो आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, मैं आपको बता देना चाहती हूँ, छोटे छोटे स्टोरीज, पैराग्राफ ऐसे मैं आपके साथ शेयर करती रहती हूँ, जिनसे हम बहुत सारे न्यू वर्ड सीखते हैं, अपनी वोकेबलरी को इम्प्रूव करते हैं। साथ ही जो भी ग्रामर दी जाती है, मैं कोशिश करती हूँ कि ईजी वे में आपको एक्सप्लेन कर सकूँ। सो येस, आज हमारा टॉपिक होने वाला है रीज़न टू लर्न इंग्लिश के ऊपर, और इसमें जितने भी सेंटेंस हम देखने वाले हैं प्रेजेंट टेंस पे ही रहेंगे। स्टार्ट करते हैं रीडिंग और देखते हैं क्या है इसके अंदर। First of all, it is a global language. First of all का मतलब होता है सबसे पहले, ठीक है। ऑफ ऑल यानी कि सबसे, फर्स्ट मीन्स पहले, फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले। It is a global language. It is यह है अ ग्लोबल लैंग्वेज। ग्लोबल का मतलब होता है दुनिया भर में बोलने वाली या फिर वैश्विक। लैंग्वेज मतलब होता है भाषा। ये वैश्विक भाषा है या फिर ये पूरी दुनिया में बोलने वाली भाषा है। It is a it is so common that one out of five people can speak और understand this language. It is so common, it is यह है, सो कॉमन यानी कि इतना सामान्य, सो मतलब इतना भी होता है, यह इतना सामान्य है दैट कि वन आउट ऑफ फाइव, पाँच में से एक लोग, ठीक है, पाँच में पाँच लोगों में से एक लोग अंग्रेजी को जो है इस भाषा को बोल सकता है और समझ सकता है। सकता है क्यों बोला? क्योंकि यहाँ पे कैन का यूज़ हुआ है। फर्दर इसके अलावा learning the English language can help in getting a job easily. Learning यानी कि सीखते रहना, द इंग्लिश लैंग्वेज अंग्रेजी भाषा को सीखते रहना, कैन यानी कि सकता है, हेल्प यानी कि मदद कर सकता है, in getting a job easily. In यानी कि मैं, गेटिंग यानी कि पाने में या हासिल करने में, अ जॉब ईजिली एक जॉब को आसानी से। तो सिंपली सेंटेंस को हम कैसे बोलेंगे, इसके अलावा अंग्रेजी को सीखते रहना या अंग्रेजी भाषा को सीखते रहना एक जॉब पाने में आसानी आसानी से मदद कर सकता है। एज जैसा कि it has become the language of many countries. It has become ये बन गई है या ये हो गई है, बिकम मीन्स बनना और होना दोनों होता है। तो जैसा कि ये बन गई है, द लैंग्वेज ये भाषा बन गई है ऑफ मैनी कंट्रीज बहुत सारे देशों की, सॉरी मैनी फील्ड्स, ये बहुत सारे क्षेत्रों की भाषा बन गई है। जैसा कि ये बहुत सारे क्षेत्रों की भाषा बन गई है, it automatically increases the change chances of landing a good job in a good company. It automatically automatically ये अपने आप इंक्रीजेस यानी कि बढ़ाती है। बढ़ाती है क्यों बोला, सिंपली आप देख रहे हैं इंक्रीजेस है, इंक्रीज नहीं है, इंक्रीजेस यानी कि बढ़ाती है, द चांस मौकों को बढ़ाती है, of landing a good job एक गुड जॉब एक अच्छी जॉब को पाना या उसमें उतरना, ठीक है। एक लैंडिंग मतलब होता है उतरना, बट मैं आपको ये चीज़ हमेशा बोलती हूँ कि कई बार जो वर्ड का मीनिंग होता है एग्जैक्टली वही हमारे सेंटेंस के अकॉर्डिंग नहीं जाता, हमारे सेंटेंस के अकॉर्डिंग जो वर्ड सूट कर रहा होता है हम उसको बोलते हैं। तो यहाँ पे आएगा कि आप, आपको उस जॉब में उतार सकता है या आपको वो जॉब मिल सकती है इन अ गुड कंपनी, एक अच्छी कंपनी के अंदर। इन एडिशन, इसमें शामिल करते हुए, जोड़ते हुए, इट हेल्प्स मी, मदद करता है with meeting new people. Meeting यानी कि मिलने में या मिलते रहने में, आप ऐसा भी बोल सकते हैं, और मिलते रहना बोलना ज़्यादा सही रहेगा क्योंकि मीटिंग है ये आपकी लोगों से मिलते रहने में, न्यू पीपल यानी कि नए लोगों से मिलते रहने में मदद करता है। एज क्योंकि it is the official language of 53 countries, जैसे कि या क्योंकि, एज का मतलब जैसे कि और क्योंकि दोनों होता है कि ये तिरपन कंट्रीज यानी कि तिरपन देशों की आधिकारिक भाषा है, यानी कि वहाँ पर ये ऑफिशियली बोली जाती है। Learning it helps to break the language barriers. Learning यानी कि इसको सीखते रहना, इट हेल्प्स इसको मदद करता है टू ब्रेक तोड़ने में the language barriers. Language barriers यानी कि भाषा की जो बाधाएं होती हैं उनको तोड़ने में मदद करता है। अंग्रेजी को सीखते रहना भाषा की, अ, जो बाधाएं होती हैं उनको तोड़ने में मदद करता है। भाषा की बाधाओं से मतलब क्या होगा कि हमें अगर कोई लैंग्वेज नहीं आती तो इंग्लिश एक ऐसी लैंग्वेज है जो हर जगह मोस्टली बोली जाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंटली सबसे महत्वपूर्ण, it is also the language of the internet. ये साथ ही इंटरनेट की भाषा भी है जिसे हम बहुत ज़्यादा चलाते हैं। Another important reason to learn English, another यानी कि दूसरा या इसके अलावा भी वो आप बोल सकते हैं, अनदर का मतलब और दूसरा भी होता है। इंपॉर्टेंट रीज़न इसके अलावा या दूसरा मुख्य कारण, इम्पोर्टेंट यानी कि मुख्य हो गया या महत्वपूर्ण कारण, टू लर्न दिस लैंग्वेज इस भाषा को सीखना, इज मीन्स है दैट की it makes travelling easier. It makes ये करता है या ये बनाता है, ठीक है। मेक मीन्स करना, होना, रखना, काफ़ी सारे वर्ड के लिए हम इसे यूज़ करते हैं, पहले मैं आपको बता चुकी हूँ ये चीज़। तो ये बनाता है या फिर ये करता है ट्रैवलिंग ईजियर। ट्रैवलिंग यानी कि यात्रा करते रहने को ये आसान बनाता है, ईजियर यानी कि आसान। Being a widely used language globally, being यानी कि होने के नाते, अ वाइडली यूज्ड, वाइडली यानी कि व्यापक तौर से, या फिर आप बहुत सिंपल लैंग्वेज में मैं आपको बताऊं, वाइडली का मतलब होता है बहुत ज़्यादा, यूज यानी कि उपयोग होना, लैंग्वेज, अ, ग्लोबली इस भाषा का ग्लोबली यानी कि पूरी दुनिया में व्यापक रूप से या बड़े तौर पर यूज होने के कारण, it will help you connect with people easily. It will help, ये आपकी मदद करेगा या करेगी, क्यों? क्योंकि यहाँ पे विल का यूज हुआ, ये हमारा फ्यूचर का सेंटेंस है। ये आपकी मदद करेगी टू कनेक्ट, कनेक्ट मीन्स जोड़ने में, विद पीपल इजीली, पीपल यानी कि लो-, अ, पीपल यानी कि लोगों को, इजीली मीन्स आसानी से, तो ये आपको लोगों को आसानी से जुड़ने में मदद करेगी या करेगा।
सिमिलरली इसी तरह it is also essential in the world of business. It is also यह भी है, ठीक है, इट इज़ ऑल्सो यह भी है, एसेंशियल यह भी आवश्यक है, in the world of business, business की दुनिया में या फिर व्यापार की दुनिया में यह आवश्यक भी है। It does not matter whether you are an employee और employer. It does not matter, does not matter का मतलब क्या हो गया? देखिए इसका मतलब यह नहीं है या ऐसी बात नहीं है या ऐसा मामला नहीं है, चाहे आप वेदर, चाहे यू आर एन एम्प्लॉयर, चाहे आप एक एम्प्लॉयर हो, एम्प्लॉयर मतलब क्या होता है? कर्मचारी, चाहे आप एक कर्मचारी हो या एक्सप्लोरर, एम्प्लॉयर का मतलब होता है नौकरी देने वाला, ठीक है, नियुक्ता, नियुक्त करने वाला, चाहे आप एक कर्मचारी हो या फिर आप एक नियोक्ता हो, तो it benefits everyone, it benefits ये फ़ायदा पहुंचाती है या ये लाभ देती है एवरीवन, हर किसी को, ठीक है, चाहे आप कर्मचारी हो या आप नियोक्ता हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये हर किसी को फ़ायदा पहुंचाती है। Students who wish to study, students यानी कि विद्यार्थी, हु विश जो चाहते हैं या जो तमन्ना करते हैं, जो इच्छा रखते हैं, विश मीन्स तमन्ना, इच्छा, जो भी आप चाहें वो बोल सकते हैं। टू स्टडी अब्रॉड, जो विदेश में जाकर के पढ़ना चाहते हैं, must definitely study this language. Must यानी कि ज़रूर करना चाहिए, डेफिनेटली यानी कि निश्चित रूप से, स्टडी दिस लैंग्वेज, उन्हें इस भाषा में ज़रूर पढ़ना चाहिए या इस भाषा को उन्हें ज़रूर आना, निश्चित रूप से उन्हें आना चाहिए। Many countries use it in their schools and universities. Many countries यानी कि बहुत सारे देश या काफ़ी देश, ऐसे भी आप बोल सकते हैं। यूज़ इट, इसका उपयोग करते हैं, इन देयर स्कूल्स, उनके स्कूल्स में, देयर मीन्स उनके स्कूल्स यानी कि उनके जो विद्यालय हैं उनमें, एंड यूनिवर्सिटीज़, उनकी जो भी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके अंदर। सो, इसीलिए it can offer a good opportunity for school students. It can offer, ये ऑफर दे सकती है, इट कैन ऑफर यानी कि प्रस्ताव दे सकती है, अ गुड अपॉर्चुनिटी, एक अच्छे अवसर का ये प्रस्ताव दे सकती है फॉर स्टूडेंट्स, विद्यार्थियों के लिए ये एक अच्छे अवसर का प्रस्ताव हो सकती है या फिर दे सकती है। दोनों ही सिंपली लैंग्वेज में आप इसको बोल सकते हैं। आई होप ये जो टॉपिक है आपके लिए काम कर रहा होगा। इससे आगे का भी जो इसका टॉपिक है मैं आपके साथ में बहुत जल्दी शेयर करूँगी, क्योंकि ये जो टॉपिक है हमें समझने के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और आज के थ्री वर्ड्स हैं जिनसे आपको सेंटेंस बनाना है, कमेंट बॉक्स में लिखना है। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, जिससे कि आप लोगों को इंग्लिश सीखने में और उसके न्यू न्यू वर्ड सीखने में भी आसानी हो। सो, आज का फर्स्ट वर्ड है जो है वो है बैरियर। बैरियर मीन्स होता है बाधाएं या बाधा, ठीक है, बैरी बैरियर यानी कि बाधाएं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा वाइडली, व्यापक रूप से या फिर बड़े पैमाने पर, आप ऐसे भी बोल सकते हैं। थर्ड वर्ड जो है हमारा वो है डेफिनेटली यानी कि निश्चित रूप से।
इन तीनों ही वर्ड से आपको सेंटेंस बनाना है, कमेंट बॉक्स में लिखना है। आज के फर्स्ट थ्री वर्ड्स जो हैं डिक्टेशन के, फर्स्ट है हमारा ऑटोमेटिकली, इनको भी आपको कमेंट बॉक्स के अंदर लिखना है। सेकंड वर्ड है हमारा कंट्रीज, कंट्रीज लिखना है आपको, ठीक है, कंट्री नहीं लिखना, कंट्रीज। एंड थर्ड वर्ड है हमारा एसेंशियल। इन तीनों वर्ड को भी आपको कमेंट बॉक्स के अंदर लिखना है और प्लीज़ जो कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा है, और अगर आप चाहते हैं कोई और वीडियो और कोई और टॉपिक मैं आपके साथ में शेयर करूँ, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Thanks for watching.